नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेडाफोम में एक बेयादी मतपड वीडियो के साथ दोस्तों आप साइद काजू, किसमिस, बादाम जैसे ड्राइफूर्ट खाते होंगे या जरूर ही खाये होंगे क्योंकि आपको पता है कि इन ड्राइफूर्ट के अंदर सरीर को लाफ पहुचाने वाले कई पोसकतर तो मौजूद होते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि इनी फलो की तरह अंजीर भी एक बहुत ही लाफ प्रद ड्राइफूर्ट है क्या आपको पता है कि अंजीर खाने से सरीर को हर एक परकार से फायदे होते हैं, इसलिए आप अंजीर का परियोक कर सरीर को स्वस्त बना सकते हैं, जैसे कि तुचा या अगना से समन्धित विकारों को ठीक कर सकते हैं, इतना ही नहीं, आप अंजीर का सेवन कर कई रुग का इ नुक्सान क्या है? लेकिन इससे पहले आपको यह समझाना बहुत ही जरूरी है कि आखिर अंजीर है क्या चीज? तो दोस्तों आपको बता दूं कि अंजीर स्वास्त के लिए बहुत फायदमंद होता है अंजीर में जिंक, मैगनीज, मैगनीसियम, आयरन जैसे खनीज पाये जाते हैं अंजीर में एंटी ऑक्सिडेंट और हाइबर भी भरपूर मातरा में पाये जाता है अंजीर के सेवन से पूर्सों को हर्मोनल समस्या और गंभीर प्रसानी नहीं होती है। इसके अलावा भीगेव अंजीर खाने से वजन कम करने में सहायता मिलती है। इसके सेवन से आपका पेट जाला समय तक भरा हुआ रहता है। इसके साथ ये हट समझे समस्याओं को भी दूर करता है। इसी तरह ये डावेटीज की मरीजय के लिए भी बेयाद उपयोगी होते हैं। ऐसा नहीं है कि इसका सेवन सिर्फ पूरुस ही कर सकते हैं। इसका सेवन हर कोई कर सकता है। तो चली सुरू करते हैं बिना किसी देरी के अंजीर के फैदों के बारे में विस्तार से जानना। पहला पाइदा हाइबलड प्रेसर के लिए। अगर आपको बलड प्रेसर की समस्या है तो आप अंजीर का सेवन कर सकते हैं। अंजीर में फ्लेवनोईट्स और पोटैसियम वरपूर मातरा में पाये जाते हैं जिससे हाइब्रड पैसर की समस्या को कम किया जा सकता है। दूसरा फायदा एसडीटी में अंजीर के सिवन से मिलता है लाब। प्राय ऐसा देखा जाता है कि तीखा या मसालदार खाना खाने के बाद सरीर में जलन होने लगती है या असडीटी के समस्या हो जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है और आप परसान रहते हैं तो अंजीर आपके लिए फायदबन साबित हो सकता है। इसके लिए आप एक से दो सुखे अंजीर को गुड के साथ मिला कर खा सकते हैं। इसे से पेट की जलन की परसानी में आराम मिलता है। तीसरा फायदा दिल को रखता है स्वस्त। अगर आप अपने दिल को सोस्त रखना चाहते हैं तो रोजाना अंजीर और दूद का सेवन करें। ये आपको हिड़दे समय बिमारियों से भी बचायेगा क्यूंकि ये हिड़देगत को नियंतित करता है। यदि आपको बड़ खाने से जल्दी पूरी हो जाती है। पाचवा फायदा कैंसर से करता है बचाओ अंटी आक्सिदेंट रीच दत्व के कारड अंजीर शरीर में को सिकाओं के अनिंतित प्रसार को रोकने मदद करता है। ये ब्रेस्ट कैंसर से पीडित बेक्तियों को तुरंत रहा देने वा अंजीर में मौजूद ओमेगा 3 तथों ओमेगा 6 वा फैटी एसिद बूर होने के कारड ये हमारे दिल को फ्रीरिडिकल से बचाने में मदद करता है। साथमा फायदा सरीर से बाहर करता है विसातक पदार अंजीर का सेवन सरीर के लिए बहुत ही सारे फायदे देता है। अ पर्मुक कार भी स्वास नली का साफ ना होना होता है। बलगम वाले समय में अंजीर का परियो करता है तो बलगम सरलता से बाहर आ जाता है और इससे दमे का रोगी आराम अनुभो करता है। दोस्तों इसलिए अंजीर को बहुत फैदिमंद माना जाता है। लेकिन क्या जोस्तो अंजीर का अधिक मात्रा में सेवन करने से सरी को कई नुकसान भी हो सकते हैं, तो चलिए अब हम आपको अंजीर खाने के नुकसान या अंजीर कम नई खाना चाहे कि ये बारे में बताते हैं, दात दर्द, अंजीर का अधिक सेवन करने से दात दर्द या दातों में स केलसियम को असोसित करता है इससे आपके बाड़ी में कैलसियम कम हो सकता है पेट दर्द अंजीर को वैसे तो पाचन के लिए अच्छा माना जाता है लेकिन अंजीर का अधिक मातरा में सेवन करने से पेट दर्द या पेट फुलने की समस्या भी हो सकती है अलर्जी का होना अगर आप अंजीर का 7 किवल सिमित मात्रा में करते हैं तो इसली किवल स्वात के चक्र में अंजीर को कभी भी ज्यादा ने खाएं, यह बहुत ही गर्म होते हैं, और गर्मी के दरान इसले आपको और भी बिमारी हो सकती है, इसके बाद दोस्तों यह भी जान लेते हैं कि दोस्तों अंजीर एक बहुत ही पोस्टिक बोजन है जो अकेले भी खाया जा सकता है या नास्ता में भी सामिल किया जा सकता है इसे आप सलाद में काट कर भी खा सकते हैं अंजीर पिसे सिरुप से मिठी डिस, जैम, स्मूदी और मिठाई बनाने में इस्तमाल किया जाता है इस इस वीडियो में अंजीर से जुड़ी तमाम जनकारी आपको दे दी है अब आप इन जनकारीों के अधार पर या डाक्टर की सला पर अंजीर का सिवन सुरू कर सकते हैं दोस्तों मिलते हैं लिए वीडियो में एक नई जनकारी के साथ धन्यवाद